जै मातादी दोस्तो मादुर्गा का दर्बा चैनल में आप सभी का स्वागत है मैं आसा करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और मातारानी की किरपा सभी बनी रहे दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं अच्छे तृतिया की तो अच्छे तृतिया का जो पावन पर्व है वो बैसाक महीने की सुकल पच्च की तृतिया तिठको मनाया जाता है अच्छे का अर्थ है जिसका कभी छैना हो, कभी ना नश्ट हो पौराडिक मानिताओं के अनुसार इस दिन जो भी सुबकार किये जाते हैं उनको अनेको गुना फलकी प्राप्ति होती है भविस से पौराड के अनुसार अच्छे तृतिया तिठी का विसेस महत्त होता है सत्युक और त्रेता युक का प्रारम इसी दिन से हुआ था तथा ऐसी मानिता है कि भगवान विष्डू ने पराशुराम के रूप में अवताल लिया था इसलिए इस दिन भगवान पराशुराम का जनमोसो भी मनाया जाता है बात करते हैं इस दिन क्या लेना लापकारी होता है तो दोस्तो इस दिन सोना खरीदने और दान दच्छिडा देने का विसेश महत्तु है मानिता है इस दिन दान करने से विक्ति को सभी बाधां से मुक्ती मिलती है और सुक सम्रद्धी बढ़ती है इस दिन गरीबों को चावल, दाल, आटा, सबजिया दान करना सुब होता है ऐसे मानिता है कि राजा भागीरत हजारों वर्सों की कठोर तपस्या के द्वारा ही अच्छे तिया के दिन माता गंगा स्वर्ग लोग से धर्ती पर आई थी तो दोस्तों अब हम जानते हैं कि इस वर्स अच्छे तिया कब है तो इस वर्स 2022 में 2 माई 2022 दिन मंगलवार को अच्छे तिया मनाई जाएगी अब जानते हैं कि अच्छे तितिया पूजा का समय क्या है तो दोस्तों ये जो मुहूरत है वो 3 माई को सुबा 5 बच के 20 मिनट से प्रारंब होगी तथा 4 माई को 7 बच के 30 मिनट पर सुबा अगले दिन समाप्त होगी अब बात करते हैं कि अच्छे तितिया पर सोना खरीदने का सुब मुहूरत कब है तो दोस्तों 3 माई को 5 बच के 49 मिनट से लेके 11 बच के 55 मिनट तक रहेगा इस मुहूरत में आप सोना चांदी खरीज सकते हैं इससे आपके घर में समृद्धी आएगी तो दोस्तों आपको आज का हमारा वीडियो कैसा लगा आसा करती हूँ कि अच्छा लगा होगा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो आप से विंती है कि आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिये और बेल आइकन को प्रस कर दिजिए जिससे कि आपको हमारी सभी नोटिफिकेशन मिल जाए अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में और आप लोग कमेंट में जै मातादी लिखना बिलकुल ना भूलें तब तक के लिए जै मातादी